तो चलिए आंवला की सबसे इम्पोर्टेंट रेसिपी अचार आंवले का लेके आई हूँ, बट ये सालों साल चलने वाला अचार है और पूरा आंवला बनाएंगे। दो चम्मच सौंफ के लिए हैं, सौंफ है इसका मेन मसाला। चार से पाँच लौंग और काली मिर्च ली है मैंने, और साथ में ली है मैंने यहाँ पे मेथी दाना एक चम्मच। आप लिखते जाइए या बनाते जाइए साथ साथ। एक चम्मच मैंने लिया है राई का, तो यहाँ मैं बता दूँ दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच राई, एक चम्मच मेथी दाना, कुछ लौंग और कुछ काली मिर्ची ली है मैंने दस से पंद्रह। इनको रोस्ट कर लेंगे, मतलब हमने इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है क्योंकि ये अचार चलता है काफ़ी देर। ये देखिए दरदरा पीस लीजिए, इसको ठंडा करके पीस लीजिए या जैसे भी पीस लीजिए। अब उसी पैन में मैं ले रही हूँ, देखिए नॉन स्टिक ले लीजिए या स्टील का ले लीजिए, आप एल्यूमिनियम या लोहे का बर्तन अवॉइड करिए। यहाँ एक कप भर के मैंने तेल, आधा कप डाला है अभी, आधा मैं फिर यूज़ करूँगी। आधा किलो आंवले हैं, बट एक कप भर के मैं तेल का इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसको हमने एज अ प्रिजर्वेटिव्स यूज़ करना है। ना कोई बॉयल कर रही हूँ मैं आंवले, ना कुछ स्टीम कर रही हूँ। तो देखिए इसको ऐसे ही सिम आंच पे इसको कुक करेंगे हम आंवलों को। ये लग जाते हैं दस से पंद्रह मिनट हमें। अच्छे से इसको कुक करिए। तो ये देखिए इस तरह से कुक हो चुके हैं, दबा के देख लीजिए। तो ये अगर प्रॉपर पक गया है तो बस, हम बहुत ओवर कुक भी नहीं करेंगे आंवले को। तो ये देखिए इस तरह से पैन है ना, तो पैन में आधा किलो ही आंवले हैं। तो ये देखिए, तो ये लगभग मैं 250 ग्राम घी यूज़ तेल यूज़ कर रही हूँ, सरसों का प्योर मस्टर्ड ऑयल। तो मस्टर्ड ऑयल में है जो ते, तेल में प्रिजर्वेटिव की तरह यूज़ होती है। ये यहाँ पे मैंने ऐड किया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट। ये टोटली ऑप्शनल है, इसके बिना भी अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको साइड पे मैं अच्छे से भून लूँगी ताकि कच्ची लहसुन का फ्लेवर ना आए और इसका मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाए, क्योंकि जो मॉइस्चर रहेगा ना तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो मैं आपको साथ साथ टिप्स भी दूंगी कि अचार को कैसे बचा कर रखना है हमें। तो ये देखिए कुक हो गया है सब कुछ। तो आंवले थोड़े से मैंने ज़्यादा ओवर कुक नहीं करे थे क्योंकि हमने मसाले भी डालने हैं। यहाँ मैं आधा चम्मच हल्दी डाल रही हूँ, तो यहाँ लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा देगी मिर्च भी ऐड करेंगे इसमें। तो देगी मिर्च से रंग बहुत सुंदर आता है और मिर्ची बहुत नहीं लगती। हींग बहुत इन्हेंस करता है फ्लेवर को। लगभग आधा चम्मच मैंने हींग डाल दी है यहाँ पे। ये सारी चीज़ें एक साइड पे देखिए तेल बहुत है, मैंने अभी आधा ही तेल डाला है जितना मैंने आपको अमाउंट बताया है 250 ग्राम में से आधा ही तेल, एम एल सॉरी पचास, दो सौ पचास एम एल में से आधा ही तेल डाला है मैंने।
आधा हम दोबारा फिर डालेंगे ऊपर से, और उससे ज़्यादा भी अगर डाल दोगे ना तो कोई हर्ज नहीं है, तेल आप ज़्यादा डाल सकते हो। यहाँ मैंने आधा चम्मच कलौंजी का डाल दिया है, यहाँ मैंने आधा चम्मच अजवाइन का डाल दिया है, और सारे जो कुटे हुए दरदरे पिसे हुए मसाले हैं, देखिए सारा तेल इन्होंने सोख लिया है। तो तेल जैसे आम का अचार है ना, हम सेव करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए उसमें डालते हैं ज़्यादा नमक और ज़्यादा तेल डालते हैं। तो अभी जा रहा है नमक, डेढ़ से दो चम्मच मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देखिए, बट अचार को अगर आप बचा के रखना चाहते हैं ना, जो बॉयल या स्टीम वाला अचार है वो हफ्ता भी नहीं चलता है अगर थोड़ा सा ध्यान से ना रखा जाए। तो ये अचार बहुत देर तक आप चला सकते हो। इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ाने की टिप्स मैं देने वाली हूँ आपको, आप बने रहिए वीडियो में। बहुत ही यूज़फुल, मुझे यकीन, आप यकीन नहीं मानोगे कि इतना डिलीशियस अचार बना है और बिल्कुल कसैलापन इसमें नहीं है, बहुत ही टेस्ट को एनहेंस कर देगा आपके खाने के। तो यहाँ मैंने ऑयल जो मैंने आपको बताया था ना कि आधा कप और बचा हुआ जो तेल है वो डाल दिया है। तो तेल आप और भी ऐड कर सकते हैं, मैं फिर बता रही हूँ, इससे कोई लॉस नहीं होगा। तो ये देखिए, इसको ना फिर हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे, ठंडा हो गया है। तो इसको अगर तभी भी हम खा सकते हैं, बट दो चार दिन के बाद इसका टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाता है। तो ये दो दिन पैन में ही पड़ा रहा, तो अब मैं दो दिन के बाद इसमें डाल रही हूँ डिब्बे में। इसको ना रेगुलर नंबर वन टिप है, इसको रेगुलर बेस पे दिन में दो बार हिला दीजिए। जैसे मैं डिब्बे में डाल रही हूँ ना, थोड़ा सा जैसे ये आधा किलो अचार है तो मान लीजिए थोड़ा बढ़ गया सामान डालने से, तो ये किलो वाले डब्बे में डाल रही हूँ ताकि अच्छे से हिलाया जा सके। आप रंग देखिए, इसके ऊपर से आप तेल ऐड करके भी इसमें रख सकते हो या गरम करके तेल डाल दीजिए, पर प्लास्टिक के डिब्बे में नहीं, कांच में रखिए या प्लास्टिक में रखिए, पर किसी भी एल्यूमिनियम मेटल के डिब्बे में मत रखिए। नंबर टू है जो टिप, गीले हाथों से अचार को कभी मत निकालिए या गीले स्पून से, ध्यान से निकालिए। और मेन एक प्रिजर्वेटिव जो दो तीन दिन के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें, वो है हमारा विनेगर। ये इसकी शेल्फ़ लाइफ को बढ़ा देगा। दो से तीन चम्मच मैं यहाँ पे सिरका, जो सफ़ेद सिरका होता है ना, उसके ऐड कर रही हूँ। देखिए साढ़े तीन स्पून डाल दिए हैं मैंने। तो अब डाल के फिर हिला देंगे और इसको रखिए बहुत दिनों तक और खाने के साथ खाइए। मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बड़े आराम से इसके पीसेस निकल रहे हैं और भी जैसे जैसे ये पड़ा रहेगा ना और भी इसका फ्लेवर होता रहेगा एनहेंस। तो शेल्फ़ लाइफ बढ़ाने के लिए बहुत ध्यान से स्पून गीला ना रखें, हाथ गीले से ना रखें और बचा हुआ अचार वापस ना डालें और इसको हिलाते रहें दिन में दो बार, तो बहुत आपका अचार अच्छे से चलने वाला है। और ये है हमारा साबुत वाला आंवला तैयार, बिना बॉईल किए और बिना स्टीम किए। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching my videos. Stay blessed.